नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Apprenticeship India Adda में। दोस्तों, रेलवे की तरफ से एक और नई अप्रेंटिसशिप का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। बीएलडब्ल्यू यानी बनारस लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, जिसमें आईटीआई नॉन आईटीआई दोनों कैंडिडेट को मौका दिया गया है। अगर आपका ड्रीम है रेलवे में सरकारी नौकरी करने के लिए एज ए टेक्नीशियन के रूप में या हेल्पर के रूप में, तो आपके लिए यहाँ पर that is a great opportunity है। आप यहाँ से अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। इसी के बारे में पूरा डिटेल वाइज देखने वाले हैं। Eligibility condition, application process, selection process क्या क्या रखा गया है दोस्तों। इससे पहले अगर आप YouTube channel पर नए हो तो YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो देख लो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों हम फाइनली आ गए हैं जो डी बी एल डब्ल्यू की Official Website है, यानी बनारस लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी की Official Website है, जिसे बनारस रेल इंजन कारखाना वाराणसी बोलते हैं। आप जैसे इस वेबसाइट पे आएंगे तो आपको यहाँ पर ही कॉर्नर पर देखेंगे न्यूज अनाउंसमेंट करके एक ऑप्शन होगा, यहीं पर नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। यहाँ पर ये, ये जो अप्रेंटिसशिप निकाला गया है वो छियालीसवां बैच के लिए निकाला गया है। यहाँ पर मेंशन भी किया गया नोटिफिकेशन फॉर the छियालीसवां batch ITI non ITI act apprentice year 2022-23 session के लिए यहाँ पर है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। तो आप यहाँ इस वेबसाइट पे आके यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप इस पर आएंगे तो आपको यहाँ पर भी Banaras locomotive act apprentice online application छियालीसवां batch D B L W act apprenticeship 2022-23 का यहाँ पर दिया गया है। यहाँ से नोटिफिकेशन भी क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ से भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। न्यू यूजर के लिए यहाँ पर रजिस्टर करना होगा, इसके बाद आप लॉगिन कर सकते हैं। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट बताया गया है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। आपकी नोटिफिकेशन जो है वो छियालीसवां बैच एक्ट अप्रेंटिस के लिए निकाला गया है, इसमें 2022-23 सेशन के लिए। और नोटिफिकेशन जो पब्लिश किया गया है 26 अक्टूबर 2023 को 12 बजे पब्लिश कर दिया गया था। और यहाँ पर आपकी लास्ट डेट जो बताया गया 25 नवंबर 2023 को शाम 4:45 तक यहाँ पर लास्ट डेट रखा गया है। और इसका फीस पेमेंट का लास्ट डेट जो है 25 नवंबर 2023 को शाम यानी सोलह बज के पैंतालीस मिनट यानी 4 बजे तक शाम को आप अप्लाई लास्ट फीस पेमेंट दिया गया। और यहाँ पर लास्ट जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बताया गया वो 27 नवंबर 2023 रखा गया है। ये पूरा डिटेल यहाँ पर है। और इसके बाद डिटेल नोटिफिकेशन आपको डिस्कस करते हैं, इसके बारे में कौन-कौन से कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये रही आपका डिटेल नोटिफिकेशन, भारतीय रेलवे बनारस रेल इंजन कारखाना वाराणसी यहाँ पर मेंशन किया गया है। और ये महाप्रबंधक कार्मिक विभाग से 26/10/2023 के डेट में नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया। यह नोटिफिकेशन नंबर है यानी विज्ञापन संख्या। और यहाँ पर पूरा ऑनलाइन जो आ, कब से कब स्टार्ट होगा पूरा डिटेल यहाँ पर मेंशन किया गया है। छियालीसवां बैच के लिए एक्ट अप्रेंटिस के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसका लास्ट डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन के 25 नवंबर 2023 बताया गया है। और यहाँ पर फीस भुगतान की जो तिथि है वो 25 नवंबर 2023 रखा गया है और दस्तावेज अपलोड करने की तिथि 27 नवंबर 2023 रखा गया। तो आप इस डिटेल को देख सकते हैं। यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर आपकी जो अप्रेंटिसशिप होगी वो एक्ट Apprentice होगी उन्नीस सौ इकसठ के तहत। छियालीसवां बैच के लिए आईटीआई नॉन आईटीआई कैंडिडेट के लिए है और यहाँ पर 300 सीट आईटीआई के लिए है और नॉन आईटीआई के लिए चौहत्तर सीट है। यहाँ पर मेंशन किया गया आईटीआई का विवरण दिया गया है, जो यहाँ पर देख सकते हैं। आईटीआई कौन कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, फिटर के वाले अप्लाई कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर 107 पोस्ट है और कारपेंटर के लिए यहाँ पर टोटल बात करें तो तीन पोस्ट है और पेंटर जनरल के लिए यहाँ पर सेवन पोस्ट है और यहाँ पर मशीनिस्ट के लिए सड़सठ पोस्ट है। उसके बाद वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए यहाँ पर पैंतालीस है, इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ पर इकहत्तर है। टोटल वैकेंसी यहाँ पर तो तीन सौ है जो आईटीआई के लिए रखी गई है। यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज भी रिजर्वेशन दिया गया है, एससी एसटी ओबीसी और ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके बाद नॉन आईटीआई कैंडिडेट के लिए यहाँ पर बताया गया है। नॉन आईटीआई में यहाँ पर फिटर के लिए मेंशन किया गया जिसमें तीस पोस्ट है, यहाँ पर तीस सीट है और कारपेंटर के लिए कोई नहीं सीट है। यहाँ पर नॉन आईटीआई में जनरल पेंटर के लिए कोई सीट नहीं है। मशीनिस्ट के लिए यहाँ पर पंद्रह है और वेल्डर के लिए यहाँ पर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए ग्यारह है, इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ पर अट्ठारह है। टोटल यहाँ पर बात करें तो चौहत्तर पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है और यहाँ पर भी S C S T O B C और ई डब्ल्यू एस और जनरल कैंडिडेट के लिए अलग अलग सीट यहाँ पर रिजर्वेशन दिया गया है। तो आप अपने कैटेगरी हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया कि आ, आपको आरक्षण भी दिया जाएगा। जो पूर्व सैनिक हैं उनको तीन परसेंट का आरक्षण यहाँ पर मेंशन किया गया है। दिव्यांग के लिए भी तीन परसेंट का आरक्षण है। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया अगर एस सी एस टी की सीटें अगर खाली रह जाती हैं तो किन से भरा जाएगा। यहाँ पर मेंशन बताया गया एस सी की सीटें एस सी से भरा जाएगा और एस टी की सीटें एस सी से भरा जाएगा और एस सी एस टी दोनों की अगर खाली रहती हैं तो ये ओबीसी और यू आर से भरा जाएगा। और अगर you are OBC का कैंडिडेट नहीं मिलता है तो ये सीटें जनरल से भरे जाएंगी और ईडब्ल्यूएस का कैंडिडेट नहीं मिलता है तो ये भी सीटें जनरल से भरे जाएंगी अनरिजर्व से। यहाँ पर बताया गया है एससी के लिए पंद्रह परसेंट सीटें रिजर्व हैं और एससी के लिए साढ़े सात परसेंट, ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट यहाँ पर है और ईडब्ल्यूएस के लिए दस परसेंट का आरक्षण का प्रावधान किया गया। एज ए जो रेलवे बोर्ड का आरक्षण नियम है वहाँ जो यहाँ पर लेटर का हवाला देते हुए इन्होंने बताया है। इसके बाद यहाँ पर सभी आपके जो डॉक्यूमेंट होंगे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के रिगार्डिंग आपके दस्तावेज आपको बनाना होगा और आपको जाति प्रमाण पत्र जो होगी सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पर होगी। और आपका जो Apprentice करने के लिए आपको जो आरडीटी का वेबसाइट होता है आपको उस पर जाके पंजीकृत करना होगा। जो अप्रेंटिसशिप dot G O V dot in ये पुराना वेबसाइट है। अब आपको नए वेबसाइट पर आपको नया पोर्टल जो Apprenticeship India dot O R G है उस पर जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है, क्योंकि इस पर अभी पुराना वेबसाइट का ही मेंशन किया है। डीजीटी की अप्रेंटिसशिप का पोर्टल है, उस पर आपको 100% प्रोफाइल क्रिएट करके आपको वहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर ले लेना है। इसके बाद आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया IT शैक्षिक योग्यता यानी क्वालिफिकेशन क्या बताया गया है, तो यहाँ पर शैक्षिक और टेक्निकल क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर मेंशन किया गया है वो यहाँ पर नॉन आईटीआई के लिए आपके पास दसवीं पास होना चाहिए, टेन प्लस टू सिस्टम के रिगार्डिंग हो और पचास परसेंट न्यूनतम हो या उससे अधिक हो तो आप आवेदन कर सकते हैं। और ये समस्त क्वालिफिकेशन आपकी जो होगी वो छब्बीस दस दो हज़ार तेईस से पूर्व होना चाहिए, यानी आवेदन तिथि से पहले। विज्ञापन तिथि इसी तारीख को पब्लिश किया गया था। इसके बाद नॉन आईटीआई के लिए बात करें तो नॉन आईटीआई के लिए आपके पास ये हो गया। इसके बाद आईटीआई के लिए यहाँ पर मेंशन किया गया है आपके पास दसवीं पास हो, टेन प्लस टू सिस्टम के रिगार्डिंग और आपके पास या उसके समकक्ष। उसके बाद आपके पास पचास परसेंट न्यूनतम को आपकी दसवीं में मार्क्स होना चाहिए, इससे उससे अधिक हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, न्यूनतम पचास परसेंट होना चाहिए। इसके बाद संबंधित ट्रेड में आपका आईटीआई होना अनिवार्य है, उत्तीर्ण होना चाहिए। उसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन जो होगी वो आईटीआई या हाई स्कूल वो छब्बीस दस दो हज़ार तेईस से पहले का होना चाहिए, ये सर्टिफिकेट जारी होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया है कि आपका जो आईटीआई होना चाहिए वो एससीवीटी एनसीवीटी दोनों से भी चल जाएगा, यानी कोई दिक्कत नहीं होगा, जो चाहे वो आपकी एससीवीटी से हो या एनसीवीटी से हो। और ये सेमेस्टर प्रणाली में होना चाहिए और ये छब्बीस दस दो हज़ार तेईस से पूर्व जारी होना चाहिए आपका सर्टिफिकेट व मार्कशीट। और यहाँ पर आयु की गणना के बारे में बताया गया कि एज की एज की कंडीशन क्या रखी गई, आपकी पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को एज की गणना की जाएगी, जिसमें आईटीआई के नॉन आईटीआई के लिए पंद्रह से बाईस ईयर, बाईस से अधिक नहीं होना चाहिए और पंद्रह से कम नहीं होना चाहिए। इसके बाद नॉन आईटीआई के लिए यहाँ पर बताया गया है आपके आईटीआई के लिए जिसमें वेल्डर और कारपेंटर को छोड़कर बताया गया है कि पंद्रह वर्ष की आयु पूरा की लिए हो और चौबीस से अधिक ना हो, यानी पंद्रह से चौबीस के बीच में होना चाहिए। और इसमें बताया गया जो वेल्डर और कारपेंटर हैं उनके लिए पंद्रह से बाईस वर्ष की आयु होनी चाहिए। और इसमें आपको आयु में छूट भी दिया जाएगा। जो S C S T candidate हैं उन उनके लिए यहाँ पर बताया गया है फाइव ईयर, ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर थ्री ईयर, दिव्यांग के लिए यहाँ पर जनरल के लिए टेन ईयर और एस सी एस टी के लिए पंद्रह और ओबीसी के लिए तेरह ईयर का यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिलेगा। एक्स सर्विसमैन जिन्होंने अनुकंपा में अगर आपने एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ पर यहाँ पर अगर छः महीने से कम आपकी लगातार सेवा की है, आपने कम से कम छः महीने की अगर सेवा की है डिफेंस में, तो आपको यहाँ पर दस वर्ष से यहाँ पर बताया गया कि आपको तीन वर्ष से दस वर्ष से अधिक ना हो, इसके लिए आपको यहाँ पर आरक्षण दिया जाएगा। यहाँ पर बताया है आपने डिफेंस में जितना साल का आपने सर्विस वहाँ पर दिया है उसमें तीन तीन ईयर आपकी प्लस होगी। अगर मान लीजिए आपने दस ईयर दिया है तो अब भी आपको दस ईयर मिलेगा सर्विस। अगर आपने पाँच साल का सर्विस दिया तो आपको तीन साल का यहाँ पर प्लस करके एज में छूट देखिए आठ साल दिया है। अधिकतम आपको दस ईयर ही दिया जाएगा जो यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके बाद अगर आप दिव्यांग हैं उनके लिए यहाँ पर बताया गया सर्टिफिकेट चालीस परसेंट से कम नहीं होना चाहिए दिव्यांग तभी तभी माना जाएगा। चालीस से कम आपकी दिव्यांगता नहीं होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में जो बताया गया है वो क्या क्या है, वो यहाँ पर बताया गया एप्लीकेशन फ़ीस जो है हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, वो पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से पहले आपको पेमेंट कर देना है। इसमें आप इसमें S C S T O B C जो यहाँ पर बताया गया कि उनको फीस में रिलैक्सेशन दिया गया है। एस सी एस सी दिव्यांग और महिला कैंडिडेट को यहाँ पर छूट दिया गया है, तो उनको कोई फीस नहीं देना है। वो भी पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। इसमें पूरा मेंशन किया गया है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है वो पूरा प्रोसीजर उसमें दिया गया है। आपको सभी डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है इस वेबसाइट पर आके जो यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर नीचे देखेंगे तो यही फॉर्मेट इंग्लिश में भी दिया गया है, इसको आप पढ़ सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं। और ये आपका फॉर्म कैसे भरना है इस वेबसाइट पर जैसे आएंगे तो आपको यहाँ पर लिंक दिया गया है यूजर रजिस्टर करने का, इस पर क्लिक करके आप रजिस्टर करेंगे, इस पर क्लिक करके लॉगिन करना है। जब आप रजिस्टर हो जाएंगे, रजिस्टर पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर रजिस्टर्ड हो जाएंगे, आपका फॉर्म खुल जाएगा। आप यहाँ पर पूरा डिटेल यहाँ से भर सकते हैं। पहले तो आपसे पूछा जाएगा आईटीआई है, नॉन आईटीआई, अगर आईटीआई है तो आईटीआई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ट्रेड पूछा जाएगा, आप कौन से ट्रेड में हैं, आपको ट्रेड यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप इसको फॉर्म भर सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो बेचक कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, टोटली आपकी हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। और पहले बता दूं, जो भी रेलवे से अप्रेंटिसशिप करता है उनको बहुत सारा बेनिफिट मिलता है रेलवे की ग्रुप डी भर्ती में। यानी अगर आप रेलवे से अप्रेंटिसशिप करते हैं, जब भी रेलवे ग्रुप सी, यानी अब तो ग्रुप डी भर्ती ग्रुप सी होगी, यानी जब भी रेलवे लेवल वन की पोस्ट पर भर्ती निकालता है तब आपको वहाँ पर बीस परसेंट सीटें ट्वेंटी परसेंट रिजर्व रहती हैं। जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप करता है वो सीसीए कोटा के अंतर्गत आता है। और आपकी जो एनसीवीटी का वन बाई थर्ड का वेटेज दिया जाता है, यानी जो भी आप अप्रेंटिस में मार्क्स पाएंगे उसे एनसीवीटी बोला जाता है, उसका वन बाई थर्ड का वेटेज दिया जाता है। प्लस आपकी जो सीबीटी एग्जाम होगी उसका टू बाई थर्ड कर, कर दिया जाता है।
इसके आधार पर आपकी मेरिट, फाइनल मेरिट तैयार की जाती है। तो ये सब आपको आरक्षण मिलता है बाद में जब आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और वहां से भी डाउन नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, टोटली आपकी हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। धन्यवाद, कीप एंड टच।